उतरप्रदेश के आग्रा में घांजन तस्करों की गरफतारी का अजब गजब मामला सामने आया है अजब गजब इसलिए कहा जा रहा है कि घांजन तस्कर अपने आप पुलिस के हत्ते चड़ गए दरसल पूरा मामला फत्याब अथाना चेतर के आगरा लखनो एकस्प्रेस्वे का है, 18 जनवरी को पुलिस को आगरा लखनो एकस्प्रेस्वे पर कार का एक्सडिन्ट होने की सूचना मिली, जानकारी मिली की कार सवार तीन लोग कार के अंदर लौक हो गए हैं। कार सवारों से बंडलों के बारे में पूछा तो वो सकपका गए बंडल के बारे में कुछ बता नहीं पाए संदे होने पर पुलिस ने बंडलों को खोला तो पुलिस भी संद रह गए ऐसा होना लाजमी भी था क्योंकि बंडल के अंदर गांजब भरा हुआ था माजरा समझते पुलिस ने कार सवार तीन लोगों को मौके पर ही हिरासत में ले लिया तीनों को पूचताच के लिए पूलिस टीम थाने लियाई पूलिस पूचताच में तीनों आरोपी ने अपने नाम साजन सूरज और विजय बताए हैं तीनों आरोपी साउथ दिली के रहने वाले हैं आर पार से बाहर निकल गए आरोपियों ने बताया कि वह उडीसा से चालिस हजार रुपे कीमत का गांजा खरीद कर लाए थे दिल्ली में जाकर वैस गांज़े की खपत करीब देड़ लाक रुपे में करते आरोपियों ने बताया कि एक खेप की तसक्री करने पर उन्हें करीब एक लाक रुपे की बच्चत हो जाती है एसी भी फत्यवाद ने बताया कि आरोपियों के खिलाव मुकदमा दर्च कर लिया गया है आरोपियों के दो साथी फरार हैं उनकी गिरफतारी के प्रयास किये जा रहे हैं आरोपियों के कबजे से आठ किलो पांसो ग्राम गांजा बरामद में उपाई उक्तकार और तीन मुबाइल फोन बरामद किये गए हैं प्रातर दर्पर न्यूस के लिए आगरा से राहुल सिंग की रफोट सूरज पुतर गोपाल और विजेपुतर कमल यह तीनों दिल्ली के निवासी हैं और इसमें से साजन के उपर दिल्ली के थानों में कुल दो मुकद में गंभी धाराओं में संस्तित हैं बिस्तित पूश्टाज के उपरां ये पता चला है कि ये लोग जूनागड उडिकसा से गाजे की खेप लेकर के गाजयाबाद में बेजने जा रहे थे तुरित रुप से समुझी धारों में FIR पंज़ित करते हुए इनके साथ ही जो उडिकसा और गाजयाबाद में हैं उनको पकड़ने के लिए टीमे वरवाना करती है